एक नया धारवाहिक आने वाला है क्योंकि मंत्री भी कभी graduate थी और उसका opening line में बताती हूँ क्या होगा qualification के भी रूप बदलते हैं नए नए सांचे में ढलते हैं एक दिग्री आती है, एक दिग्री जाती है बनते एफिडेविट नए हैं जिस तरीके से स्मिती इराणी जी ने हम सब को, अरे ये बार-बार मुझसे गाने की बात ना करें बड़ी मुश्कल से गाया ये पूरा गाता हाँ, फिर से सुना दिगे जिस तरीके से स्मिती इराणी जी ने अपने एफिडेविट को लेकर, educational qualifications को लेकर एक चीज़ कायम की है कि किस तरीके से graduate से बारवी कक्षा के हो जाते हैं वो मोधी सरकार से ही और मोधी सरकार में ही मुम्किन है शुरुवात में उनकी 2004 की डिग्री से करना चाती हूँ आफी डेविट से करना चाती हूँ जो उन्होंने फाइल की थी फिर वो graduate हुई 2011 में BA से उन्होंने कहा BA से उनका मन नहीं लग रहा है तो क्यों ना हम BCOM की डिग्री बना ले तो उन्होंने अपना एफी डेविट राजिस सभा में लिखा है जहां पर कहती है School of Correspondence Delhi University BCOM Part 1 पर साल बदल जाता है वो decide करती है कि अब हमें 94 में करना है फिर आता है 2014 और 2014 में वो फिर डेली उनिवर्सिटी से हटकर School of Open Learning में डेली उनिवर्सिटी के अंतरगर जो चलता है वहाँ पर BCOM Part 1 फिर से कर रही है 94 में फिर उन पर सवाल पूछा जाता है कि आपके ऐफिडेविट में अलग-अलग सवाल या निशान क्यों खड़े हो रहे हैं तो वो कहती है आप मेरी डिग्रियों के बारे में पूछ रहे हैं मेरे पास तो येल की डिग्री भी है जो मुझे मिल चुकी है पर मैं वो अपने आफिडेविट में नहीं लिख रही तो इस टाइम हमें पूरी उमीद थी कि वो अपनी येल की डिग्री को भी मेंशन करेंगी येल डिग्री के साथ-साथ जो भी उनकी उपलब्धियां है पिछले पान साल में हो सकता है कुछ पिएच्डी कर लिया हो उन्होंने पर पिएच्डी जूट बोलने में किया अब वो साबित हो चुका है और वो पिएच्डी अब बताता है क्योंकि आज देश के सामने और मैं आपको बता दू 2017 में जब राजे सभा का वो नॉमिनेशन भर रही थी के रास्ते से और उसके हवाले से ख़बर मिली है कि उन्होंने कबूल किया है कि पिछले चार एफिडेविट में उन्होंने देश को जूट बोला है देश को बर्गलाया है और वो बीकॉम पार्ट वन में भी उन्होंने degree course complete नहीं किया है ये देश के सामने एक नई हकीकत और सच्चाई आई है कि कितना जूट परोसने का काम भारतिय जनता पार्टी ही नहीं भारतिय जनता पार्टी के senior leaders रोज देश में करते हैं और हमें दिक्कत इस बात की नहीं है उनके educational qualification है या नहीं है हमारे देश ने दिखा है कि दसवी पास हो बारवी पास हो अगर उनके पास vision हो और mission हो तो देश की तकदीड दिशा दिशा बदल सकते हैं पर गुस्सा इस बात से आता है कि ये मंत्री साहिबा पिछले इतने सालों से गलत affidavit देश के सामने लाए जा रही है ये सोच कर कि कोई उनसे ये सवाल नहीं पूछेगा और साथी साथ मैं ये ही पूछना चाहती हूँ कि अपनी गलत record एक legal affidavit में डालना क्या ये offense नहीं है section 125A के अंतरगत और section 33 के साथ अगर इसको पढ़े representation of people's act 1950 तो ये एक कानूनी प्रावधान है जहां पे उनको सजा मिल सकती है तो इस तरीके से अपनी power का इस्तिमाल करकर high court पे भी पाबंदी लगा देना कि आप लोग उनकी educational degrees को देश के सामने नहीं रख सकते हैं मैं मानती हूँ ये misuse of authority भी है तो क्यों ना हम union minister श्रीमती स्मिती इरानी से कहें कि moral authority के अंतरगात अगर कोई moral authority उनमें रह गई है वो step down करें immediately और उनका disqualification क्यों न माना जाए जिस तरीके से वो देश को affidavit के माध्यम से बर्गलाने का काम अपनी educational degree को लेकर कर रही हैं झाल